क्या आपने कभी सोचा है कि कुछ एस्पायरेंट्स, कुछ टॉपर के मार्क्स यूपीएससी के Ethics के पेपर में 130 प्लस चले जाते हैं और वही कुछ सिलेक्टेड कैंडिडेट्स के या फिर जो मॉक टेस्ट देते हैं उनके 90 प्लस भी नहीं जा पाते हैं? Why this kind of variation? इतना फेर बदल या इतना ज़्यादा डिफरेंस आता कैसे है? उसका मेन रीज़न है कि आप अपने क्वेश्चंस में Ethics के डायग्राम इंक्लूड करते हैं या नहीं, इंपॉर्टेंट Keywords इंक्लूड करते हैं या नहीं। Remember and mark my words कि जिसके आंसर में ये दो चीज़ें होंगी उसको दूसरों के मुकाबले ऑल ओवर पेपर में 20 प्लस मार्क्स मिलेंगे ही मिलेंगे, क्योंकि उसके आंसर में Ethics के डायग्राम भी हैं और Keywords भी हैं जो कि इंपॉर्टेंट है, जो दिखाता है आपके आंसर को एथिकल पर्सपेक्टिव, है ना। अगर आपने ऑप्शन किया होगा सोशोलॉजिकल पर्सपेक्टिव होता है, जियोग्राफिकल पर्सपेक्टिव होता है, वैसे ही एथिकल पर्सपेक्टिव से आप आंसर जब लिखते हो तो ये दो चीज़ें बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती हैं। Welcome back to Clear Vision for UPSC। आज की वीडियो में हम देखेंगे कि Ethics के डायग्राम और Keywords का कैसे बेहतरीन तरीके से यूज करके प्लस ट्वेंटी मार्क्स लेकर आएंगे। See, before starting the video, here are some key points and you have to remember these key points always. Diagrams are really very important and for mains GS4, है ना। तो GS4 के लिए diagrams important है, आप इनको स्किप नहीं कर सकते हो। Include all these diagrams in your mains notes. जो आपकी मेंस के नोट्स होंगे वहाँ पे इनको अटैच कर लेना। मैं आपको पीडीएफ प्रोवाइड करवाऊंगा, लेकिन अभी एडिशन करके आप अभी वीडियो को पॉज करके अपने नोट्स के डायग्राम बना सकते हो, डायग्राम के नोट्स बना सकते हो। First try to understand how you can use this. पहले आप समझो कि आपको ये यूज कैसे करना है। पीडीएफ मिल जाना is not enough, notes बना लेना is not enough. 90% लोग यहीं रह जाते हैं नोट्स और पीडीएफ में, बट वो 10% जिसको समझ के काम करते हैं वो सिलेक्ट हो जाती है। Draw diagram by pausing video, ठीक है। Let's start. So this is the first page, like we have a ethics and human interface. ये हमारा पहला सिलेबस का लाइन है, ठीक है, first line of the syllabus जहाँ पे हम देखते हैं, ठीक है। And this is the ethics by Clear Vision for UPSC। ये मेरे पेड प्रोग्राम का हिस्सा है। ये नोट्स, आप इन नोट्स को देखोगे तो इसमें फुल एनालिसिस आपको दिखाया गया है। दिखाता हूँ एक मिनट, ठीक है। यहाँ से हमारे नोट्स बेसिकली ऐसे स्टार्ट होते हैं और ये है Keywords फॉर Ethics। आप कैसे यूज़ करोगे Keywords फॉर Ethics, ये मैं भी आपको सिखाता हूँ। आगे बढ़ते हैं, ये नोट्स हैं, ठीक है, देखिए आप इनको, these are the notes. In notes में जैसे देखो, अब यहाँ से ना ये मेन नोट्स से स्टार्ट होते हैं, ये फर्स्ट लाइन ऑफ सिलेबस है, ठीक है। यहाँ पे देखो डायग्राम अटैच है, है ना, दिख रहा है। अब क्या करना है, जब आप आपने इंट्रोडक्शन लिखा, आपसे जो क्वेश्चन में पूछा गया वो लिखा, आपसे फॉर एग्जांपल उसने पूछा कि सोर्सेज ऑफ Ethics क्या है, आपने लिख दिया, ठीक है, डिटेल में लिखते हैं। लेकिन अगर आप ये डायग्राम बना के आते हो तो एक अलग, एक डिफरेंट लेवल की अंडरस्टैंडिंग एग्जामिनर को मिलती है, और आपकी शीट देखने में भी अच्छी लगती है। आप खुद बताओ, अगर मैं यहाँ पे पैराग्राफ में लिखना, ठीक है, पैराग्राफ वाइज लिखता तो आपको कितना ज़्यादा ये इंटरेस्टिंग लगता। मेरे को लगता है बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग आपको नहीं लगता, बट नाउ आफ्टर दिस आपको ये चीज़ें दिख रही हैं, आपको इंटरेस्टिंग लग रहा है, ये चीज़ इंटरेस्टिंग, तो ये चीज़ें आपको बना के आनी पड़ेंगी। आपको समझ आ रहा है कैसे अपने नोट्स में आप इनको इनकलकेट करोगे, कैसे आप इनको यूज़ करोगे। Always always try to make at least one diagram in ten out of eight questions, ठीक है। दो क्वेश्चन में रहने दो, बट एट क्वेश्चंस में आप डायग्राम बना के आओ, जिससे आपका पेपर, इसके क्या बेनिफिट्स हैं वो देखो। बेनिफिट्स ये हैं कि पहला बेनिफिट तो ये है कि आपका पेपर बहुत जल्दी हो जाएगा, है ना, जो थ्री आवर्स मिलता है आप उसको अच्छे से यूटिलाइज कर पाओगे। सेकंड, आपका आंसर दूसरों के मुकाबले काफ़ी अच्छा होगा, ठीक है। थर्ड, एग्जामिनर आपको दूसरों के मुकाबले ज़्यादा नंबर देगा, and this is confirmed, okay, ये गारंटीड चीज़ है, इसमें कोई भी शक करने की नीड ही नहीं है। बट पता है मेन इंपॉर्टेंट चीज़ मैं आपको बताता हूँ, यहाँ पे देखो, most of the students diagrams बनाते इसलिए नहीं है क्योंकि उनको पता ही नहीं है कि डायग्राम कौन सा बनेगा यहाँ पे, क्योंकि किसी ने आज तक बताया ही नहीं कि डायग्राम कैसे बनेगा और डायग्राम कौन से यूज़ करें और कहाँ से हम उठाए डायग्राम्स, ठीक है। ये सारी चीज़ें किसी को पता ही नहीं है, तो आज की वीडियो में ये सारी चीज़ें आपको मैं प्रोवाइड करने वाला हूँ। So this is the first page, let's understand first diagrams, उसके बाद हम Keywords देखेंगे। Ethics एंड ह्यूमन इंटरफेस, ठीक है, लेट्स स्टार्ट। अब देखो, अगर क्वेश्चन आ गया कि Ethics और रिलीजन का क्या रिलेशन है, क्या डिफरेंस है, तो आप वहाँ पे ये डायग्राम बना के आ सकते हो। कुछ नहीं करना है, आप अभी अपने नोट्स बना लो, ऐसे करना है, यहाँ पे common to both ethics religion, ठीक है। अच्छा, जैसे कि ये वाला अगर और ये वाला दोनों आप डायग्राम अगर आप देखते हो तो आपको एक चीज़ यहाँ पे कॉमन पता लग, लग जानी चाहिए कि अगर ऐसा कोई क्वेश्चन आता है जिसमें पूछता है significance of ethics, sources of ethics, why ethics, ये सारी चीज़ें, तो आप उनका answer instead of making pointer notes या पॉइंटर आंसर्स, आप डायरेक्ट ऐसे आंसर कर दोगे, आपका टाइम सेव हो जाएगा और आंसर आप यहाँ पे भी पूरा दे रहे हो, है ना। तो यहाँ पे एक्स्ट्रा काम करने से अच्छा आप ये करो, स्मार्टली सोचो, क्योंकि आंसर राइटिंग ना अब वो कर, वो हर कोई करता है देखो आंसर राइटिंग, बट रियलिटी में वही कर रहा है जो स्मार्ट तरीके से कर रहा है, ठीक है। जैसे यहाँ पे Ethics, अब देखो मेन चीज़ क्या है, जैसे यहाँ पे है बिहेवियर, है ना, इसेंस ऑफ Ethics क्या है, बिहेवियर है, चॉइस है, एक्शन है। तो आप इनको दिखा के आगे भाई ये इसेंस ऑफ Ethics है, आपने मेरे से क्वेश्चन भी पूछा था, मैंने आपको डायरेक्ट आंसर कर दिया, ठीक है। आपको यहाँ से सारी चीज़ें पता चल चुकी हैं। आपको मैं एक और चीज़ समझा देता हूँ, जैसे एटीट्यूड, हर एक टॉपिक पे, सिलेबस के हर एक टॉपिक पे एटीट्यूड हो गया, एप्टीट्यूड हो गया, इमोशनल इंटेलिजेंस हो गया, प्रोबिटी इन गवर्नेंस हो गया, या सिविल सर्विसेज की वैल्यूज़ के, ये सारी चीज़ों के ऊपर यहाँ पे नोट्स हैं। जैसे जैसे एटीट्यूड में है cognition, belief, things we would hold true. जैसे हम किसी चीज़ को, उसने पूछा कि एटीट्यूड फॉर्मेशन कैसे होता है, उसने पूछा एटीट्यूड कैसे फॉर्म होता है, ठीक है, ये क्वेश्चन है।
अब आप इस डायग्राम को बना के आओगे ना माय डियर फ्रेंड्स, 100% आपको इसमें प्लस टू मार्क्स मिलेंगे। उसने बोला कि cognition belief things we hold true, जिनको हम मानते हैं कि ट्रू है, ये चीज़ें सही है, है ना। देखो अब ध्यान से सुनना, तो कुछ तो होता है पेरिफेरल जो वीक बिलीफ होते हैं, कुछ होता है कोर जो स्ट्रॉन्ग बिलीफ होते हैं, ठीक है। पेरिफेरल, किसी ने आपको बोला कि अमेरिकन्स बुरे होते हैं, आप ये बात बहुत दिन से जानते हो, लेकिन आपने देखा कि एक अमेरिकन किसी की हेल्प कर रहा है, तो आपका जो पर्सपेक्टिव है अमेरिकन के लिए वो वहाँ पे बदल जाता है, तो उसे कहते हैं पेरिफेरल, जो बदल जाए। कोर, अगर आप वेजिटेरियन हैं, ठीक है, और आपको नॉन वेज के लिए बोला जा रहा है कि चलो यार खा लेते हैं, लेट्स ईट दिस, आप मना करोगे क्योंकि ये आपकी कोर वैल्यू में आती है। क्या ये कभी चेंज नहीं होगी? नहीं, ये भी होती है चेंज, बट इसको चेंज करना बहुत ज़्यादा टफ है। अच्छा, जब इस, इस कोर स्ट्रॉन्ग बिलीफ में हमारा इमोशन जुड़ जाता है तो वो हमारी वैल्यू बन जाती है। समझ आई? ये हमारी वैल्यू होती है जो हमें घर से मिली है। अब जब इस वैल्यू में हम अपना बिहेवियर ऐड कर देते हैं, भाई मैं नहीं खाने वाला, आप चाहे जो कहो, है ना, बिहेवियर ऐड हो गया, तब वो मेरा एटीट्यूड दिखाता है। समझ आ गया आपको? सो इस तरीके से आपको प्रॉपर तरीके से अपने diagrams का यूज़ करना है जिससे आप एक्स्ट्रा प्लस टू मार्क्स ला पाओ, ठीक है। सेम चीज़ यहाँ पे भी है, यहाँ पे ह्यूमन बिहेवियर आता है सामने, और यहाँ पे जो diagrams बनाए हैं इनको बहुत अच्छे से आप देख लेना। सेम चीज़ जैसे ई आई में आपको एक चीज़ दिखाता हूँ, यहाँ पे देखो aptitude and foundation values for civil services. अब वहाँ पे ना एक डेमोक्रेटिक और ब्यूरोक्रेटिक दोनों में डिफरेंस पूछता है, ठीक है। अब अगर आप उसको ऐसे बना के आते हो, समझ लो आपके पास टाइम कम है, टाइम की लैकिंग है, अब अगर ये बना के आते हो ये चीज़, तो कितना ज़्यादा यू नो अट्रैक्टिव लग रहा है। देखो पब्लिक इंटरेस्ट है, procedure orientation, accountability, value based, democratic में क्या कहना चाहिए, value based, bottom up, people centric, inclusive, consultation, participation, value based, ये सारी चीज़ें होनी चाहिए किसमें, इसमें। अब यहाँ से आपको क्या पता चल गया इन दोनों में कि अगर मैं ये डायग्राम बना के आ गया तो मुझे बहुत ज़्यादा पॉइंटर्स में लिखने की नीड नहीं है और मेरा पेपर टाइम से कंप्लीट हो गया। Ethics में बच्चों के नंबर क्यों नहीं आते? क्योंकि पेपर उनको लगता है लेंदी, और होता भी है लेंदी, ऐसा नहीं कि मैं कह रहा हूँ नहीं होता, होता है लेंदी, बट अगर आप स्मार्ट अप्रोच करो जो टॉपर्स करते हैं तो आपका पेपर टाइम से ख़त्म हो जाएगा। और याद रखना, एक यूपीएससी में एक बहुत इंपॉर्टेंट लाइन है कि जिस पर्टिकुलर एस्पायरेंट ने अपना मेंस का पेपर सिर्फ अच्छे से कवर कर लिया, क्वेश्चन में जो पूछा गया उसका आंसर कर दे, उसको इंटरव्यू कॉल 100% आ जाएगी। क्योंकि 12,000 जो स्टूडेंट्स प्रीलिम्स देते हैं या देंगे, जो मेंस देंगे, है ना, उनमें से सच तो यही है जिनका क्वालिफाई होता है ना, उनमें भी कई लोगों का मेन सही से प्रिपेयर नहीं होता है, ठीक है, इसलिए वो सारे बच्चे निकल जाते हैं इंटरव्यू में। आई होप आपको ये चीज़ समझ आ गई हो। अब हम बढ़ते हैं Keywords की तरफ। नाउ Keywords for Ethics, इनको कैसे कवर करें, Keywords for Ethics का यूज़ कैसे करना है। अब मेरी बात बहुत ध्यान से सुनना, this is one of the most most important topic for GS4 Ethics, ठीक है।
देखो, Keywords for ethics. Moral muteness. What is moral muteness? Moral muteness occur when people witness unethical behavior and choose not to say anything. It can also occur when people communicate in ways that obscure their moral beliefs and commitments. अब अगर आप मोरल म्यूटनेस का मीनिंग समझ गए हो, एक एग्जाम्पल के लिए ध्यान से सुनते रहना, अगर आप मोरल म्यूटनेस का मीनिंग समझ गए हो, ठीक है, तो इतनी बड़ी डेफिनेशन, ये जो डेफिनेशन है लिखने की नीड ही नहीं है। आप डायरेक्ट ये वर्ड लिख के आओगे ना, इस वर्ड की इतनी बड़ी कीमत है कि जब एग्जामिनर ऐसे वर्ड्स आपके पढ़ेगा, आपके आंसर में वो पढ़ रहा है मोरल मायोपिया, तो थिंक अबाउट द एग्जामिनर, वो कैसे चेक कर रहा है moral myopia, cognitive bias, bounded ethicality, conformity bias, ethical fading, this kind of keywords, this kind of keywords and words. आप सोच रहे हो आपका आंसर किस लेवल पे जा रहा है, आप जरा थिंक करके देखो। और बिलीव नहीं हो रहा ना तो आप मॉक टेस्ट के, अगर मॉक टेस्ट आप देते हो तो उसमें ये keywords लिख के देखो। अदर इंपॉर्टेंट keywords में मैंने बेसिकली एटीट्यूड में कौन कौन से keywords, अगर एटीट्यूड से क्वेश्चन आ गया, लेट्स से अगर एटीट्यूड से क्वेश्चन आ गया, ठीक है, तो आप इन keywords का क्लासिकल और Pavlovian conditioning, instrument of conditioning, observational learning, utilitarian, instrumental function, volunteerism, social service, positive attitude, compassionate attitude, tolerance, proactive empathy, stereotypes and prejudices, anarchism, authoritarianism, इन वर्ड्स का यूज करके आओगे। अब एटीट्यूड के आंसर में अगर आप ये वर्ड्स का यूज करके आओ, आप जरा सोचो आपका आंसर किस लेवल पे जा रहा है, ठीक है। सेम चीज़ एप्टीट्यूड, प्रोबिटी इन गवर्नेंस, और इसमें ई आई का भी इंक्लूड कर रखा है इसी में, ठीक है। अब ये वर्ड्स अगर आप अपने आंसर्स में लिख के आ गए ना, तो ये आप होंगे जो 130 प्लस स्कोर कर रहे होंगे Ethics के पेपर में, ठीक है। This is all about Ethics, और ये है मेरे Ethics के नोट्स है बेसिकली, जो कि Ethics पेड प्रोग्राम का हिस्सा है। Thank you so much. कुछ पार्ट्स हैं इस वीडियो में जो मैं अभी कवर नहीं कर पाया हूँ, लेकिन नेक्स्ट वीडियो हमारी मोरल थिंकर्स के रिगार्डिंग है, जिसमें मैं मोरल थिंकर्स कंप्लीटली, जो कि Ethics का प्रोग्राम की वीडियो है, बट वो मैं वीडियो यहाँ पे यूट्यूब पे अपलोड करूँगा आप लोगों के लिए, जिसमें मैं quote based questions, quote based questions आपको ईजिएस्ट वे में, ईजिएस्ट वे में आप उनको कर पाएँ, वो मैं आपको सिखाऊंगा। और मेरी बात बहुत ध्यान से सुनना, इसमें 2023 में टोटल 4 क्वेश्चंस आए हैं, टोटल 4 क्वेश्चंस आए हैं। और सीरियसली बहुत सारे एस्पायरेंट्स को कोट बेस्ड क्वेश्चन काफ़ी टफ लगते हैं कि कैसे डिकोड करें, है ना, कैसे डिकोड करना। तो मैं आपको ये बताऊंगा कि आप कैसे इसको डिकोड करोगे, कैसे ईजिली आप इसका आंसर करोगे। च-, अगर आपके पास जैसे एक ना रैंडम किसी रैंडम किसी भी ऐसे स्कॉलर का कोट आ जाता है जो आपने पहले कभी नहीं पढ़ा, फिर भी आप उसका आंसर कैसे करोगे अपनी प्रीवियस नॉलेज पे, ठीक है। मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में। Thank you so much.